असलाम लेकू माई लबली वीवर्स वेल्कम टू माई किच्चन मेरी किच्चन में आने के लिए आप सब का बहुत बहुत शुक्रिया आज आप सब की धिरोफोर माईश पर मैं बहुत जबर्दस रेसिपी लेके आई हूँ जिसका नाम सुनते ही बच्चों और भड़ों को क्रेविंग स्टार्ट हो जाती है आज मैं आपके साथ चीसियस क्राउन क्रश पीजे की रेसिपी रिवेल करूंगी मेरी इस रेसिपी को जानने के लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब और शेर स्रूर कीजिएगा लेस्टार चलते हम अपनी रेसिपी की तरफ बेसिक चीज इस पीजे में डो ती है डो जितने ही सॉफ्ट होगी उतना ही पीजा जबर्दस बनेगा टू कप मैंने फ्लॉर लिया इस पे मैंने हाफ कप वाटर एट किया हाफ टी स्पॉन मैंने इस पे यीस्ट एट की वन टी स्पॉन शूगर एट की वन टी स्पॉन इसमें सॉल्ट एट करके इसको मिक्स कर लिए अच्छे से हाफ कप प्रेजे और एट किया है वह ही मैंने Wam नोन आड किया ही हाँ बहुत जद आपने आप ने होट भी नहीं लेना इसको और अब जो मैं हाफ कप इसमें मिल्क आड करूँगी से wise दोडा में एयर टाइड बॉक्स में इसको हम एट लीस्ट वार्स रोड़ किंगे ताकि इसकी टो अच्छी सी राइज हो जाए विवर्स के दिखें आफटर टू आर्स इसकी टो किती जबर्दस सी राइज हुई है इसकी एयर जो है मैं इस तरीके से रिमॉफ करूंगी और इसको डोगी शेप दे दूँगी चलते हैं चिकन की तरफ जो हमने राउन ग्रस पीजे में एट करना है किस तरीके से इसकी मैडिनेशन करना है और किस तरीके से इसको रेडी करना है वान एंड हाफ के जी मैंने बॉनलेस चिकन ले लिया व्योर्स के शेडिए इसमे मैं रेड चिलिस आड़ करूंगी वान डेबल स्पोन वन तेबल स्पोन गर्मसाला वान डेबल स्पोन इसमे मैं सौल डेड किया है 1 टेबलस्पोन ब्लैक पेपर एंड 1 टेबलस्पोन सुका दिनिया पाउडर और इसमें मैं अपना हॉममेट तिकका मसल एड़ करूंगी 1 टेबलस्पोन वीवर्ज अब मैं इसके डेस को इनहेंस करने के लिए ताके चीज़िस की मैरिनेशन हो जै और इसमें मैं तो से त्री टेबल स्पॉन विनिगर एड़ करूंगी ये देखें इसके मिक्सिंग ऐसे करने के लिए चिकन को हमने त्री टू फॉर्स आर्ट के लिए मैडिनेशन के लिए रख देना है ये देखें माई लवली व्यूवर्स हमारा चिकन जो है रेड़ी हो चुका है मैडिनेशन हो चुकी है इसकी अच्छे से आप मैं एक पहल लोंगी इसमें मैं त्री फॉर टेबल स्पॉन ओईल एड़ करूगी मैंने इस ओईल में इस चिकन को आड़ कर दिया जैसे ही इस चिकन का कलर चेंज होना स्टार्ट होजे त आप समझें के चिकन रेड़ी होना शुरू हो चुका है तो फाइफ तो टेंग मैं हमारा गे चिकन रेड़ी होजेगा इस दिखें अच्छे सिसमें बबल्स वहन रहें देखें हमारा चिकन रेड़ी हो चुका है जो हमने ग्राउंड को पीज़े में एड़ करना है मैंने लाज साइस का पीज़ा पैन ले लिया और इसको अच्छे साइज से ग्रीज कर लिया अब चलते हैं पीज़े की असेम्बलिंग की तरफ डो को मैंने राउंड शेप देती है अब इसको मैं एजिस से इस तरीके से प्रेस करूंगे यह देखें चिकन जो है मैं इस तरीके से थोड़े थोड़े फासले पे रखके इसके बूरे पैन पे इस तरीके से रखो यह दिखें चिकन को मैंने इस तरीके से स्टेप बे स्टेप प्रग दिया है अब जो क्राउन क्रॉस्ट की में शेप दे रही हूँ इसको आप धियान से देखिएगा अब मैं इसके मेट में जो मैंने आपको चीजियस की सिक्रेट सॉर्स जो थी रिजरंडली बनाना सिखाई थी इसके मेट में मैं चीजियस की सो सेट करूंगी यह दिखें इसको इस तरीके से सप्रेट कर लेना है और अब इसमें मैं मॉस्रेला एंग चैटर चीज दोनों का अडिशन कर रही हूँ वीवर्स के देखें मैंने टिरटेट चिकन एड़ करती है अब इसमें मैं दोबारा से चीज एड़ करूंगी क्योंके हम चीजियस का क्राउंड क्रॉश पीजा बना रहे हैं तो इसमें चीज तो जबरदस धेरो धेर होनी जाए यह मैंने दोबारा से चीज एड़ कर दी अब मैं इसकी टोपिंग करूंगी के इसकी टोपिंग में मेरे पास ओलिव और मैंने रेड एंड ग्रीन केप्सिकम जो है उसकी कटिंग की यही है यह देखें मैं ओपर इसके सब टोपिंग करती है मैं इसकी वीवर्स के देखें हमारा पीजा जू है वह अच्छी से उसकी टोपिंग कर दीए आप यह बेकिं प्री हीट करके रखना है वन ट्रंटी पे और इसको ये दिखे मैंने प्री हीट किया हुआ है अब मैं बेक के लिए इसको रखने लेगी और ये दिखे हमारा कितना सबर दस क्राउंड क्रॉस्ट चीजियस का पीजा घर में ही रैडी हो चुका है मुझे खरवालों से जो एप्री सेशन मिले है इसके रिव्यूज आप ये दिखे इनको कितना सबर्दस्ट और यमी और कितना मजा रहा है इनको आप मेरी रैसेपी को जरू ट्राई किजिएगा शेर किजिएगा मैं आपकी देडु फरमाईशों पर फिर नहीं डिफररन टाइप्स ओफ रैसेपी लेके होँगी और वियोर्स मेरे प्यारे प्यारे वियोर्स मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलेगा शेयर करना मत भूलेगा मेरे फेस्बूक और इंस्टा पे जो पेज है उसको ज़रोड लाइक कीजिएगा और अपनी दौा में मुझे ज़रोड याद रखिएगा अलाहाफिज